नमस्कार दोस्तों, apnatrader में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि marubozu candle क्या होता है। marubozu या लोग इसे marubozu भी बोलते हैं। तो ये कैंडल क्या होता है, इस कैंडल का क्या यूज़ है, ग्राफ में जब ये कैंडल आती है तो उसका क्या अर्थ है, वो हम डिस्कस करेंगे। पहले डिस्कस करेंगे कि वो दिखती कैसी है और कहाँ ग्राफ में कहाँ आने से उसका क्या अर्थ निकल के आता है, फिर हम वो डिस्कस करेंगे। आ, ये वीडियो जो है ये एक प्लेलिस्ट का हिस्सा है। आपके टॉप राइट कॉर्नर में प्लेलिस्ट आ रही होगी जिसमें और भी तरह के सारी तरह के डोजी से लेके marubozu से लेके ग्रेवस्टोन और ड्रैगन फ्लाई सारी तरह की कैंडल्स को मैंने अलग-अलग वीडियो में डिस्कस किया है। तो कोई भी देखना चाहे तो टॉप राइट कॉर्नर से आप क्लिक करके देख सकते हैं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं इस तरह के काफ़ी सारे वीडियो बनाता हूँ आ, सीखने के लिए। अगर आपको उसमें इंटरेस्ट है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जैसा कि मैंने आ, पहले वीडियो में बताया था कि candlestick क्या होती है, आज हम बात करने वाले हैं कि marubozu candlestick क्या होती है। तो in simple term marubozu candlestick वो candlestick होती है जिसमें कि अपर या लोअर विक नहीं हो। फिर से समझ लीजिए, वो candlestick जिसमें ना अपर विक हो ना लोअर विक हो, मतलब सिर्फ बॉडी हो आपकी और विक ना हो, तो इसे प्योर marubozu candlestick बोलते हैं, जिसमें अपर विक और लोअर विक नहीं होता है। ये दो तरह की होती है, एक होती है बुलिश और एक होती है bearish. तो चलिए अपन वो किस तरह की दिखती है एक बार वो देख लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरह की candlestick बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे ऊपर कोई विक नहीं है, नीचे कोई विक नहीं है, इधर भी ऊपर कोई विक नहीं है, नीचे कोई विक नहीं है। अगर ग्रीन कलर में ये है तो ये bullish marubozu है और रेड कलर में है तो bearish marubozu है। एक्चुअली अभी जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ कोई विक नहीं है, लेकिन कई बार क्या होता है कि छोटी सी विक हो सकता है कि यहाँ पे हो। एक्चुअली अगर मान लीजिए इस तरह की कोई छोटी विक भी है भी जो विजिबल है, तो भी हम इसे marubozu ही बोलते हैं। और marubozu का मतलब ये है कि ट्रेंड क्लियरली एक साइड में रहा है, जो भी टाइम फ्रेम है आपका, जो भी आपका टाइम फ्रेम है, मान लीजिए आपका टाइम फ्रेम पाँच मिनट का है तो उस पाँच मिनट में अगर ये कैंडल ग्रीन है तो मतलब यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ है और यहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ है। और डे का लोएस्ट पॉइंट भी वही है जहाँ पे मार्केट ओपन हुआ है और डे का हाईएस्ट पॉइंट भी वही है जहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ है। तो मतलब मार्केट ओपन हुआ है और ऊपर ही जाता गया है और फाइनली दिन के या उस समय के, जैसे पाँच मिनट का ले रहे हैं तो पाँच मिनट के टॉप पॉइंट पे बंद हुआ है। तो इसे बोलते हैं बुलिश मारूबोजो। मारूबोजो का मतलब होता है डोमिनेंस, या फिर एक्चुअली marubozu candle जो है वो जापानीज में बॉल्ड कैंडल भी बोलते हैं, यानी कि गंजा, हिंदी में जिसे हम गंजा बोलते हैं। तो यानी इसकी यहाँ पे कोई चोटी नहीं है, यानी कोई विक नहीं है, तो इसलिए जो है वो बॉल्ड कैंडल भी बोलते हैं। ये काफ़ी पावरफुल कैंडल होती है एक्चुअली। अगर हम आ, ऐसे ही बियरिश में देखें तो बियरिश में मतलब कि ओपन प्राइस यहाँ है और क्लोज प्राइस यहाँ है, लेकिन जो ओपन प्राइस है वो ही दिन का हाईएस्ट पॉइंट रहा है और जो क्लोज प्राइस है वही दिन का लोएस्ट प्राइस रहा है। मतलब दिन में प्राइस सिर्फ नीचे ही नीचे आता गया है और डे के लोएस्ट पे क्लोज हुआ है। मतलब ये स्ट्रांगली स्ट्रांगली बियरिश कैंडल होती है ये, और ये वाली जो है ये स्ट्रांगली बुलिश कैंडल। अब इसको ग्राफ में देखते हैं कि ग्राफ में दिखती कैसे है। तो चलिए ग्राफ में चेक करते हैं। तो ये देखिए, ये एक दिन का ग्राफ है, हाँ यहाँ पे आपको दिख रहा है, और पाँच मिनट की कैंडल है, मतलब हर कैंडल पाँच मिनट की है। तो आज सुबह अगर आप मार्केट को देखें, अगर मैं थोड़ा सा इसको जूम करूं और थोड़ा सा मैं नीचे लेके आऊं, तो आप इस कैंडल को देखिए, यहाँ पे ये कैंडल, ये कैंडल, यहाँ पे मार्केट सुबह खुला, थोड़ा ऊपर गया, फिर यहाँ पे हमको एक डोजी कैंडल जो है वो दिखाई दी। डोजी कैंडल मैंने इसका पिछला वीडियो बनाया है, अगर आपको डोजी कैंडल नहीं पता है तो टॉप राइट में लिंक आ रहा है, वो आप वहाँ से देख सकते हैं कि डोजी कैंडल क्या होता है। तो ये जो है ये ग्रेवस्टोन डोजी कैंडल यहाँ पे टॉप में बना और उससे ट्रेंड रिवर्सल हो गया। अब देखिए ये जो कैंडल बना है ये है marubozu candle. इसका मतलब है कि यहाँ पे ये प्राइस पाँच मिनट का प्राइस खुला और पूरे टाइम वो नीचे ही आता गया और यहाँ पे क्लोज हुआ।
तो ये एक स्ट्रॉन्ग नेगेटिव ट्रेंड है। तो आप देख भी सकते हैं कि उसके बाद ट्रेंड जो है वो नेगेटिव ही रहा है, बीच बीच में थोड़ा उठा है मगर फिर भी नेगेटिव ट्रेंड रहा है और अभी मार्केट यहाँ पे चल रहा है। बट ओवरऑल अगर आप देखें तो दिन का ट्रेंड नेगेटिव रहा है। ये आपको शुरू के 15-20 मिनट में आपको जो है पता लग गया था कि स्ट्रॉन्ग नेगेटिव ट्रेंड है। देखिए तो इसके बाद यहाँ पे एक और आप देखेंगे, यहाँ पे एक और bearish marubozu बनी है। इसमें ऊपर कोई विक नहीं है यहाँ पे, लेकिन नीचे आप देखें तो एक छोटा सा विक है। अगर ऐसे ही हम अगर हम थ्री मंथ्स में देखें तो ये आपको जो है हर कैंडल एक दिन की कैंडल है और आप इसमें भी कई marubozu ढूंढ सकते हैं। जैसे एक ये क्लियर marubozu मुझे दिख रही है, ये इतनी स्ट्रांग नहीं है marubozu क्योंकि इसमें नीचे भी विक है, ऊपर भी थोड़ा विक है। बट और अगर हम देखें, एक यहाँ पे मुझे marubozu दिखाई दे रही है छोटे छोटे विक के साथ। तो इस तरह से ये होती है marubozu candle, जिसमें नॉर्मली विक नहीं होता है। इनकी बॉडी जो है वो लंबी होती है और विक या शेडो जो या तो नहीं होता है या बहुत कम होता है। ग्रीन marubozu candle फॉर्म होती है, मतलब कि ट्रेंड ऊपर है और उस टाइम फ्रेम में, चाहे वो पाँच मिनट का हो चाहे एक दिन का हो, मार्केट ऊपर ही गया है, लोएस्ट पॉइंट पे खुला है और हाईएस्ट पॉइंट पे बंद हुआ है। जब रेड marubozu है या bearish marubozu है तो उसमें मार्केट जिस पॉइंट पे खुला था उससे नीचे ही नीचे गया है और दिन के सबसे नीचे पॉइंट पे बंद हुआ है। इसी marubozu candle को अगर हम किसी दूसरे ग्राफ में देखें तो आ, आप देख सकते हैं, जैसे ये आईसीआईसीआई का ग्राफ मैं यहाँ पे देख रहा हूँ, ये आईसीआईसीआई बैंक का डे का ग्राफ है और पाँच पाँच मिनट की जो है वो कैंडल है यहाँ पे, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए, ये एक कैंडल देखिए, इसको मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ, ठीक है। ये कैंडल आप देखिए, ये जो ग्रीन कैंडल है ये काफी लंबी कैंडल है और इसके जो नीचे का जो विक है, इसके नीचे का जो विक है और ऊपर का जो विक है वो बॉडी के कंपैरिजन में बहुत छोटा है। तो इसको ऑलमोस्ट marubozu जो है कैंडल बोलते हैं। और उसमें आप नीचे देखिए, ये मैंने ग्राफ में नीचे वॉल्यूम लगाया हुआ है। ये आपको जो ये यहाँ पे नीचे जो चीज दिख, दिख रही है ये है वॉल्यूम। तो अगर marubozu candle के साथ वॉल्यूम भी अगर स्ट्रांग हो तो वो और स्ट्रांग हो जाती है। तो जैसे ही ये कैंडल फॉर्म हुई, आपने देखा कि नीचे वॉल्यूम भी बहुत स्ट्रांग हो गई, तो इसका मतलब है कि ये यहाँ पे मार्केट जो चल रहा था वो एकदम नेगेटिव से सीधा पॉजिटिव में चला गया और फिर यहाँ से फिर पॉजिटिव चला। लेकिन आप फिर देख सकते हैं कि यहाँ पे एक और जो है वो marubozu candle फॉर्म हुई और वो बियरिश फॉर्म हुई। तो बियरिश फॉर्म हुई तो मतलब क्लियरली डाउन ट्रेंड फिर नेगेटिव शुरू हो गया, तो उसके बाद फिर नेगेटिव शुरू। तो bearish marubozu जो है वो क्लियर नेगेटिव ट्रेंड दिखाएगा और bullish marubozu जो है वो क्लियर पॉजिटिव ट्रेंड दिखाएगा। थोड़ा और एग्जाम्पल से देख लेते हैं। ये देखिए, ये इसके पिछले दिन का एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि ये लॉन्ग बॉडी स्मॉल विक, इसी तरह से ये भी लॉन्ग बॉडी स्मॉल विक, ठीक है, इसी तरह से लॉन्ग बॉडी स्मॉल विक, मतलब और, और ये इतने सारे फॉर्म हो रहे हैं यहाँ पे कंटिन्यूअस, तो मतलब ट्रेंड श्योरली स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव है, ठीक है। फिर यहाँ आके वो ट्रेंड न्यूट्रल हो गया है, लेकिन इतना लंबा ट्रेंड पॉजिटिव रहा है। तो marubozu candle जो है वो किसी भी ट्रेंड में फॉर्म हो जाए, अगर bullish marubozu फॉर्म हुई है तो ट्रेंड बुलिश हो जाता है, bearish marubozu अगर फॉर्म हुई है तो ट्रेंड बियरिश हो जाता है। तो marubozu बहुत ही सिंपल वो है, कहीं भी आपको स्ट्रॉन्ग marubozu अगर आपको दिखाई दे रही है तो देखिए कि वो बियरिश है या बुलिश है। बुलिश है तो ट्रेंड बुलिश हो जाएगा, चाहे हो सकता है पहले से भी बुलिश हो या बियरिश हो ट्रेंड तो भी बुलिश हो जाएगा। और चाहे बियर ट्रेंड में या bullish trend में अगर आपको bearish marubozu दिखाई देती है इस तरह की रेड वाली, तो ट्रेंड नेगेटिव हो जाएगा, यानी बियरिश हो जाएगा। उससे पहले ट्रेंड कुछ भी रहा हो, ट्रेंड अगर पॉजिटिव रहा हो तो रिवर्स होकर नेगेटिव हो जाएगा, और नेगेटिव रहा हो तो भी नेगेटिव ही रहेगा। तो इससे पहले क्या हुआ है उस पर ज़्यादा फोकस नहीं होता है marubozu में। Marubozu अपने आप में ही काफ़ी स्ट्रॉन्ग एक जो है वो फैक्टर होता है जो आपको बताता है कि आगे market bearish रहने वाला है या bullish रहने वाला है। So that is it guys, thank you very much. I hope आप लोगों को इस वीडियो से हेल्प मिली होगी, और अगर हेल्प मिली हो और इस तरह के और वीडियो देखने हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। और ये पूरी प्लेलिस्ट का लिंक आपको टॉप राइट कॉर्नर में भी है और डिस्क्रिप्शन में भी है, वहाँ से देख सकते हैं। So that is it, take care guys, bye bye, have a good day.